Radio Hindustan.
नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ आरजे अंजू। Radio BollywoodWorld में आज जानिए, अदा शर्मा की फिल्म ने पकड़ी रफ्तार, विरोध प्रदर्शन और बैन के बीच भी द KERALA STORY ने पार किए 50 करोड़। सुदीप्तो सेन के निर्देशन में बनी फिल्म द KERALA STORY ने तो द कश्मीर फाइल्स को भी पीछे छोड़ दिया है। एक तरफ फिल्म का विरोध प्रदर्शन रुकने का नाम नहीं ले रहा, लेकिन दूसरी तरफ बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का कलेक्शन हैरान कर देने वाला है। अदा शर्मा की फिल्म द KERALA STORY हमारा ट्रेलर रिलीज होने के बाद से ही चर्चा में था। फिल्म को लेकर काफी विरोध हुआ था। कई जगहों पर विरोध के डर से इस फिल्म की रिलीज भी रोक दी गई और इस पर रोक लगा दी गई। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी ने इस फिल्म पर बैन लगाने का ऐलान किया था, जिस पर फैंस की तीखी प्रतिक्रिया भी देखने को मिली थी। लेकिन इन बातों का फिल्म की कमाई पर कोई असर नहीं पड़ता है। भारी विरोध के बीच फिल्म अच्छा प्रदर्शन कर रही है। स्टोरी की कमाई के ताज़ा आंकड़े कुछ इस प्रकार हैं। फिल्म द KERALA STORY की कमाई के ताज़ा आंकड़े सामने आ गए हैं और बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म जबरदस्त कमाई कर सभी को हैरान कर रही है। फिल्म देश भर में रिलीज हो चुकी है। कुछ जगहों पर इसे टैक्स फ्री कर दिया गया है तो कुछ जगहों पर इस फिल्म पर बैन लगा दिया गया है। इतना सब होने के बावजूद फिल्म ने रिलीज के 5 दिनों में ही 50 करोड़ से ज्यादा की कमाई कर ली है। कम बजट की फिल्म के लिए यह बेहद सकारात्मक आंकड़ा है। रिलीज के पहले दिन 8 करोड़ की कमाई हुई। यह फिल्म 5 मई को रिलीज हुई थी। फिल्म ने रिलीज के पहले दिन 8 करोड़ की कमाई की थी। ओपनिंग डे के बाद फिल्म ने पहले वीकेंड में कुल 35 करोड़ की कमाई की। सोमवार को फिल्म ने अपनी क्षमता से सभी को चौंका दिया और 10-11 करोड़ की कमाई की, जिससे फिल्म का कलेक्शन 46 करोड़ हो गया। अब रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म ने रिलीज के पांचवें दिन भी 11 करोड़ की कमाई का सफर जारी रखा है। साथ ही इस फिल्म ने 5 दिनों में 50 करोड़ से ज्यादा की कमाई कर ली है और अपना बजट भी रिकवर कर लिया है। अब फिल्म की निगाह 100 करोड़ की ओर है। उससे साफ है कि ये फिल्म इस वीकेंड तक आसानी से 100 करोड़ से ज्यादा की कमाई कर लेगी। यह सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल अमृतलाल शाह द्वारा निर्मित है। अदा शर्मा इसमें मुख्य भूमिका में है और फिल्म को एक एजेंडे के तहत बनाया जाना बताया जा रहा है। इस वजह से इस फिल्म को लेकर कई जगहों पर बवाल देखा जा रहा है। तो Radio BollywoodWorld में आज इतना ही। हमारे साथ बने रहिए Radio BollywoodWorld में दिलचस्प मज़ेदार खबरें जानने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।
Radio Hindustan.